हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बाजू के Front में सीधी प्लेट और Back साइड में प्लेट हम क्यों डालते हैं, आखिर इसके डालने की क्या वजह होती है और अगर हम प्लेट ना डालें तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है और क्यों हम प्लेट डालते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस छोटी सी वीडियो में मिल जाएगी। तो इस वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना। और दोस्तों अगर आप हमसे ब्लाउज पैटर्न्स मंगवाना चाहते हैं तो दोस्तों ऊपर दिए गए स्क्रीन नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। नंबर बंद जाने पे आप व्हाट्सअप मैसेज छोड़ना, आपको जवाब दिया जाएगा। और कुछ टाइम बाद हम अमेजोन पे भी इसकी लिस्टिंग कर देंगे, आप वहाँ पे भी हमारे सारे प्रोडक्ट देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको ब्लाउज, सूट, पैंट, प्लाजो हर तरीके के पैटर्न्स अवेलेबल हैं, आप हमसे कॉन्टैक्ट करके कुछ भी मंगवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको इसका बताते हैं कि क्यों हम Back Me Plates डालते हैं, इसकी क्या वजह है। तो ये देखिए दोस्तों, सिंपल सी चीज़ है, आपको यहाँ पे देखना। मैंने ये एक बैक पल्ला कटिंग किया हुआ है। यहाँ पे हमारी देखिए आर्मो लेंथ है, इस पे हम अपनी बस्ट का नाप रखते हैं। यहाँ पे हमारी 10 इंच पे डॉट लेंथ है, साढ़े नौ पे थी, हमने आधा इंच फालतू लगाया निशान क्योंकि हमारी कंधी में आधा इंच दबेगा। और उसके बाद दोस्तों लंबाई हमारी जितनी होगी तो हमने इस तरीके से रख लिया। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखना, थर्टी थ्री प्लस थ्री नाप छत्तीस इंच हो गया। तो छत्तीस को हम चार भाग में बांटते हैं तो नौ इंच होता है, हमने नौ इंच का यहाँ पे निशान लगा दिया, ठीक है। बाकी ये नाप यहाँ फिक्स नहीं होता, जब जितना गला डीप होता है, ठीक है, उस हिसाब से ये गला आपका फैलेगा तो हमारा नाप भी यहाँ भी आ सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको जो चीज़ समझा रहा हूँ कि हम Back Me Plates Kyu डालते हैं, इसकी क्या वजह है, तो दोस्तों ध्यान से देखना और समझना। अब यहाँ छत्तीस चेस्ट हो गई, छत्तीस चेस्ट का ये निशान हो गया आपका। कमर तीस है, कमर तीस का एक चौथाई भाग लेंगे हम साढ़े सात, इसको बारीकी से समझना, ठीक है। और हम यहाँ पे Back Me Plates नहीं डालते, हम इसको इस तरीके से ऐसे निशान लगा देते हैं। सपोज करो हमने ये निशान लगा दिया। अब दोस्तों इसमें आप ध्यान से देखोगे तो हमारी जो फिटिंग है वो इस तरीके से यहाँ पे आ गई, लेकिन जो हमारी डॉट लेंथ वाला हिस्सा है यहाँ पे हमारी बस्ट होती है, ठीक है। यहाँ पे क्या करेगी, बस्ट को ये हल्का सा दबाएगा और ये क्या करेगा दिक्कत, जैसे आपका जो हुक वाला हिस्सा है ना, ये हुक वाले हिस्से को ऐसे खींचता है, पट्टी खींचती है, पट्टी सही से नहीं बैठती, फिनिशिंग बिल्कुल भी नहीं आती। तो हम क्या करते हैं, Front में प्लेट दे देते हैं, Front में प्लेट दे देते हैं, Back Me Plates दे देते हैं। तो जो मार्जिन हमारा बिल्कुल तिरछे में जा रहा है उसे हम सीधा कर लेते हैं। कैसे करते हैं वो आपको मैं बताता हूँ, ध्यान से देखें। ये हम साइज के हिसाब से करते हैं। जैसे कई लोग यहाँ पे एक इंच की प्लेट डालते हैं, कई लोग यहाँ पे मतलब ढाई इंच की, डेढ़ इंच की प्लेट डालते हैं, सॉरी डेढ़ इंच की प्लेट डालते हैं। तो वो हम डालते हैं साइज़ के अकॉर्डिंग। अब मान लीजिए मैं यहाँ पर एक निशान लगा लेता हूँ डॉट लेंथ का, ये देखिए मैंने डॉट लेंथ का निशान लगा दिया, साढ़े तीन पे मैं यहाँ भी लगा लेता हूँ। ये तो हो गया हमारा सेंटर का पूरा निशान तैयार। अब हमें यहाँ पे प्लेट कितनी डालनी है वो डिसाइड करेगा हमारा साइज़, ठीक है। ज़रूरी नहीं आपको एक इंच, आपको यहाँ पे डेढ़ इंच की भी गहरी प्लेट डालनी पड़ सकती है। अब जैसे मान लो तीस है, आप एक इंच एक्स्ट्रा लोगे, ठीक है, तो आपको यहाँ कंपेयर करना है कि ये नाप आपका सीधा आ रहा है एक इंच की उसमें, तो दोस्तों ये नाप हल्का सा तिरछा है और हम इसमें निशान लगा सकते हैं। देखिए हल्का तिरछा मैं यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा देता हूँ। ये हल्का तिरछा है क्योंकि देखिए ऐसे नाप सकते हो हम, यहाँ पे नौ आ रहा है और यहाँ पे हम नापते हैं ये आ रहा है आपका साढ़े आठ, सिर्फ आधा इंच का फ़र्क है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमारा इतना है, इससे में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इतना मार्जिन हमारा ये कवर कर लिया। और इस साइड में आप देखना, ये जो हमने कटिंग करने के लिए निशान लगाया ये फिक्स नहीं है। ये निशान आपका एक पैर अंदर भी आ सकता है, यहाँ पर भी आ सकता है, फिक्स बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये सिर्फ कटिंग के आइडिया के लिए होता है। तो जब हम इसको यहाँ पर इस तरीके से मिलाएंगे तो ये निशान ऑटोमेटिक आपका सीधा हो जाएगा, कमर का वहीं की वहीं रहेगा, ठीक है। इसी तरीके से हम यहाँ पे जो है मार्जिन को कटिंग कर लेते हैं। तो चलिए मार्जिन भी हम कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे निशान लगाया, पूरा ऊपर कटिंग कर रखा है। मैं ऊपर आपको नहीं समझा रहा, सिर्फ बैक प्लेट का समझा रहा हूँ। अब मैं कर लेता हूँ दोस्तों इसको कटिंग। अब दोस्तों ये तो मैंने कर लिया, यहाँ पर भी सब कुछ सेट हो गया। अब ये जो प्लेट हम देखेंगे कि हमने यहाँ पर साढ़े सात इंच का लगाया निशान कमर का, फिर हमने एक इंच का एक्स्ट्रा लिया और ये चार पल्ले हो जाएंगे आपके, क्योंकि बैक डबल फोल्ड होता है, front डबल फोल्ड होता है, तो हमारा यहाँ पे चार इंच का फ़र्क हो गया। तो हम एक प्लेट में एक इंच का प्लेट डालेंगे तो चार प्लेट में चार इंच हो गया, ये आपका साइज कवर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम नापेंगे, हमने प्लेट डाली एक इंच की, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे आधा इंच का इस तरीके से ऐसे रखेंगे इंची टेप को, आधा इंच का ये निशान लगाएंगे, आधा इंच का ये लगाएंगे, टोटल एक इंच की प्लेट हो गई। ध्यान से देखना। और इसको हम यहाँ पर इस तरीके से मिला देंगे, ये देखिए ये इस तरीके से मिला देते हैं। अब मिलाने का दोस्तों हमारे यहाँ प्लेट डल गई। अब देखिए यहाँ पर हम सिंपल क्या करेंगे, इसको करेंगे दोस्तों कटिंग। और कटिंग करके मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये कटिंग कर दिया। अब दोस्तों इसको हम इस प्लेट को एक तो ये पेपर है ना थोड़ा दिक्कत देता है, मैं इसे मोड़ लेता हूँ। दोस्तों प्लेट को हम यहाँ पे इस तरीके से डाल देंगे, ये देखिए इसको ऐसे उठा के यहाँ पे हमारी प्लेट आ जाएगी बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पे हमारी इस तरीके से दोस्तों प्लेट डल जाएगी। मैं यहाँ पे टेप लगा के आपको दिखाता हूँ, टेप लगा लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने टेप लगा दी। जब आप कपड़े में प्लेट डालोगे तो इसी तरीके की एक शेप बन के आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये प्लेट डालने के बाद आपकी ये लाइन सीधी हो जाएगी कमर की। अब देखिए मैं नाप के दिखाता हूँ, हमारा साढ़े सात यहाँ पे बिल्कुल ओके आएगा, ये देखिए, ठीक है, साढ़े सात बिल्कुल ओके आ रहा है। तो ये नाप हमारा बिल्कुल सीधा हो गया और यहाँ पे मस्त फिटिंग एकदम आ जाएगी। अब दूसरी चीज़ आपको एक चीज़ देखनी है जो मैं आपको बस्ट का बता रहा था, तो हमारी पहली लाइन इधर आ रही थी तो ये आधा इंच को कवर कर रहा था, चार भागों में दो इंच बस्ट टाइट हो जाती तो हुक जरूर दिक्कत देते खींचने में। और यहाँ पर हमने जो सिलाई लगाई आधा इंच का फर्क हो गया, तो ये बिल्कुल एकदम मस्त बैठेगा। अब इसमें एक कंडीशन मैं आपको बता रहा हूँ आप लोगों के लिए, आप देख लेना। अगर आप कोई ऐसा ब्लाउज बना रहे हो जिसके कमर पे इस साइड में बॉर्डर होता है, बैक साइड में, मैं आपको आगे दिखा रहा हूँ, लेकिन बैक साइड में बाजू में बॉर्डर होता है, सिल्क के ब्लाउज होते हैं, तो ऐसे उसमें क्या करना है, देखिए दोस्तों ऐसे उसमें आपको यही कटिंग करनी है। लेकिन आप ध्यान से देखोगे जब हमने ये प्लेट डाली, यहाँ से दिखाओ भाई थोड़ा सा, आप एक बार ये दिखा दो, जब हम यह प्लेट डालेंगे तो ये थोड़ा नीचे की तरफ डाउन हो रहा है, तो बैक जिसमें हम बॉर्डर होता है तो हम उसमें ये चीज़ बिल्कुल ऐसी कटिंग करते हैं, डाउन जा रहा है तो कोई इससे दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप कोई प्लेन कपड़े पे बना रहे हो तो मैं आपको राय दूंगा कि आपकी जो प्लेट वाला ये निशान है ना इस जगह से, ठीक है, इस जगह से तकरीबन आधे से पौना इंच आपको ऐसे करना है और इसको सीधे फुट्टे की मदद से इस तरीके से कर लेना है, ठीक है। इसे करने से होगा ये कि हम इसको कर लेते हैं कटिंग।
तो ये देखिए दोस्तों, हम इसे कटिंग करते हैं। अभी आपको प्लेट के जैसे लग रहा है, लेकिन ये हिस्सा आपका बिल्कुल सीधा हो गया है। तो हमें थोड़ी थोड़ी इन चीज़ों पे ध्यान देंगे तो हमारा ब्लाउज एक अच्छा बन पाएगा। और आपको इस वीडियो के अंदर मैंने बता दिया कि हम Back Me Plates Kyu डालते हैं। तो बैक प्लेट डालने की वजह यही है कमर की। अगर हम प्लेट नहीं डालेंगे तो हमारी बस्ट ज़्यादा होती है लेडीज़ों की और कमर इसमें कम होती है लेडीज़ों की। तो इसमें क्या होगा कि आपकी ये प्रॉब्लम आ सकती है जो मैंने आपको अभी यहाँ पे पूरा डिटेल में समझाया। तो बैक में हमने प्लेट डाली है, सेम हम बैक में एक जगह डाल रहे हैं, सेम जब बैक ओपन होगी ये पेपर है तो दूसरी जगह डलेगी, फिर Front में तीसरी जगह डलेगी, Front के दूसरी साइड में चौथी जगह डलेगी। तो चार इंच आपका कवर हो जाएगा। और जब आप इसे इस तरीके से करेंगे तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। और जैसे आप यहाँ पर इसे सीधा करेंगे, सेम आपको Front में भी इस लाइन को सीधा कर लेना है, जिससे कि आपकी ये लाइन बिल्कुल सीधी हो जाए। लेकिन बॉर्डर वाले ब्लाउज में आपको ये कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, वो तब भी आपकी फिटिंग ओके आएगी। मैं इसी तरीके से बनाता हूँ, कभी कोई कंप्लेंट नहीं आई। तो दोस्तों ये बहुत छोटी सी जानकारी है, लेकिन आपके बहुत काम आएगी। और अगर आपको ब्लाउज पैटर्न्स मंगवाने हों या कोई भी पैटर्न्स मंगवाने हों तो ऊपर दिए गए नंबर पर आप हमसे कॉन्टैक्ट जरूर करें। Thank you for watching.